क्या हुआ। कुछ नहीं बस। चकस आगया हुए। कुछ याद आया। नहीं। दरसल तुम बहुत छुटी थे। और एक दिन मुझे रोजा छुट कर तुम्हे अचनपी दुनिया में चले थे। जहां तुमारे लिए सब कुछ नहीं आ था। लेकिन मेरे पास तो यहीं एक जगा थे। तुम्हारे साथ बिदाया हुआ वक्त था। परसों बेट गई। मेरा वक्त बही का वही रुख गया। वक्त के गोरे में पुरा नहीं आ थे। तुंद्री तो पड़ सकती है। लेकिन मिठती नहीं। मैं तुम्हे तेरी जीरे सब ज्यात दिला दूँगी। फिर कब आओगी। तुम्हारा नाम क्या है। लेचनी। लेटिका हूँ। आओ, मैं बताती हूँ। देखो, उस पाहड़े के पीचे एक गाउँ है। गाउँ के पास एक नदी बैती है। राजू, तुम्हें तुम्हें नहीं है। ऐसे माम नीम नहीं आरे। अरे पेटे, तभी अथी ठीक है ना। हाँ, मा, आचा मा एक बात बताईए। वो जो पराने खंडर हैं, उनके बादेयां कुछ जानती है। नहीं, यगर तुम क्यों पूछ रहा हूँ। जाने क्यों, जाने क्यों ऐसा लगता है कि जैसे उन खंडरों से मेरा बहुत पराना रिष्टा है। तुम वहां क्या करने गए थी। ऐसी घुम्ते घुम्ते वहां पहुच गया। नहीं बेटा, वहां मत चाया करू। पूचा के अच्छी नहीं है। लेकिन मा, जब मैं छोटा था तब ही तुम्हें वहां चाया करता था। यह तुमसे किसने कहा। नहीं, किसने कहा नहीं मा, लेकिन कुछ-कुछ याद है। बेटा, भूल जाओ यह सब बाते। माद क्यों बाते। हतात के जवाब में सवाल नहीं किया करते। हमने कह भिया सो कह भिया। समझे। लगता है उस खंडर में मेरे पीटे कल की कोई कहानी छुटी है। और लड़की भी तुँ यही कह रही थी। लेकिन नाचाने मा मुझस से इस सब क्यों छुबा रही है। कुछ भी हो, उस लड़की से बार-बार मिनने कुछ ही चाहता। चोटे सरकार, यह फूल पुबूल कीजे। यह फूल? यह जी नहीं, यह जाड़ जंकार नहीं, यह इस बादी का सबसे नन्ना मुन्ना हसीन परीन पुबूल कीजे। तैंक्य मुझस जी। मैंचन नौर्ट मुझस जी। जी, आप नहीते का है। मैं अपने घर में रहता हूं। आप यहा है ना, सामने जो पहारी है न, उस पहारी के डामन में एक छोट आसा गाउँ है, वहाँ पर उख चोटी सी नदी के किराँ Tam बहस उस मंदर वाली गली में, जिस मकान के सारे शीशे फूटेवे हों, बस वही नेरा मकान है.. मुँची जानते हैं, मैं उनहें जानता हूं तो पिर आप उसको भी जानते हूंगे हाँ, उसको तो यह जानता ही हो, लेकिन किसको उसको हो? आपके गाव में रहती है आप का माता प Initiate फिर कभी? आप पिर कभी, ये फिर कभी कौन है? फिर कभी तो मेरे गाउं में कोई नहीं रहती है छोटे सरकार छोटे सरकार क्या बात है मुंचे जी आपकी उस फिर कभी में अभी की बात भूल गया इस मुंशी की मुंशयायन ने आपको घर पर दावद दी है दावद है जी? किसलिए? मेरी देट हैनेवर सरी है देट हैनेवर सरी? जी हाँ कहने के लिए तो शादी की सालगरा है मगर मेरे लिए बरबादी की सालगरा है जिस दिन मेरी शादी हुई थी उसी दिन में मर गया था वो दिन है और आज का दिन है मैं अपनी जिन्दा लाश को इस अंग्रेजी कोट के कफन में लपेटे हुए गाउं की गली कुछों में भटकता फिर रहा हूँ कमान मुंशी जी ऐसी बाते थोड़ी करते हैं पैसे कब है आपकी शादी किसा लिए गली है वो अशुब दिन बगर आपके आने से वो दिन शुब हो जाएगा जी हाँ, आप आएगे तो इस गरीब की इज़र्ण बढ़ेगी बड़ा मोज मेला लगेगा आपका चर्चा होगा, मेरा खर्चा होगा भर्चा होगा, बगर बढ़ी रोनक लगेगी गाउं का हर आदमी आएगा नर्नारी आएगी, हर कमारी आएगी हर प्यारी प्यारी आएगी फिर तो प्रचनी के बाएगी अरे खुश बिजाज खां इस खुशी के मौक्टे पर ये रोनी धुन क्यों बजा रहे हो क्या करूं मुशी जी यहां तो मुझे कुछ मिलने वाला नहीं है मुफ्त में तो बेवक्त की शैनाई ही बजेगी न मैं एक शादी छोड़ करके आया हूँ जहां मुझे निन्ने अन्वे रुपए मिलने वाले थे अरे तुम निन्ने अन्वे के फेर में पड़े हो मैं साथ समंदर पार तुमको अमरीका भेजना चाता हूँ मुफ्त जी वहां क्या होगा वहां क्या होगा धालर होगा उचा कॉलर होगा पंडित रभी शंकर का नाम सुना है उनका नाम कौन नहीं जानता तालाप के उपर बैठे हुए सितार बजा रहे थे मैंने छोटे सरकार से कहकर उनको अमरीका भिजवाद दिया आज पूरे अम बैठो और पूरे अमरीका को अपनी शहनाई सुनाओ मैं यह चाहता हूं महां से नीचे उत्रो यहां और खुशी कितुन बजाओ बजाओ अरे मुल्ठी जी अरे पहलवान मेरा मतलब यह है कि भाग्यवान सारे लड्टू खुद ही खा जाएगी महमानों को भी खिलाना है ना महमान गाए भाड में यह लड्टू मैंने अपने लिए मंगाए हैं हाँ अरे बेटी मा अरे मा कौन है मा अरे मा कैसी है तुम लगा है मेरा मतलब यह है कि सहरे से कुछ आपकी सहत अच्छी हो गई है तुम हजो भी तेडा मुझ्ची कि एक के लिए छोटने सरकार से बात चलाओ ना छोटने सरकार से तुम तो कहतीं थे कि तुम्हारी उस हवेली बहुद चलती है एक के लिए बात चल आप लगता है मेरे चल चलाओ का वक्त आ गया मुश्याइन से मिलिए आईए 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 ये तो सास है मेरी ये मुश्याइन नहीं ये है मेरी मुश्याइन नहीं वर भी प्यारी प्यारिया है सास तहली ये खड़ी खड़ी ठपकू लगाए घड़ी घड़ी अपके वहां तो लोहे की गाडियां है पैट्रोल पीती है अगर ये जिनदा जोंके हैं मेरा खून पीती है खून पीती है तो कैसे सरकार इन सब का बोज यानि के खर्चा मुझे बंदाश करना पड़ता है सरकार मेरी तनका बढ़ा दीजी आप इस बिज़ी कैसी चमकी अरे फोटू फोटू ले और पार बार सरकार नियाए ले और पोटू ले और पार इनके साथ हमारी एक फोटू खिचा दीजिये ना इन ले फोटू ले इसके साथ हमारी तो फोटू किच वारे खुश्ती लड़ रहा हो अबे माथा क्या बीट रहा है अबे फोटू खेच रहा है कि कमरे गनाप ले रहा है मास यहां तक चलाया फोटू ले अरे कैसे पोटू निकालो यह सब कैमरे में समाई नहीं तो कैसे निकालो मैं अबे यह सारे एक कमरे में समा जाते हैं और यह तेरे कैमरे में नहीं समा रहे हैं कैमरे ने चांद को फोटू में दे लिया कैसे नहीं आ रहे हैं यह कैमरे में देखू मैं भानुमती तो आ गई अबे पूरा मुख खुलावा है कैमरे का फिर वो क्यू बंद हो रहे हैं यह तो आई नहीं रहे हैं क्या कहा क्यामरा समाल क्यों यह देट फूपी है स्टूल पर खाड़े होकर के मेरी बेटियों को नजर लगा रहा है यह तो नहीं वह पूरी कि मच्छर की आध़ को कि मैं पूरिंजर के लिए कि उल年前 कि निससे भूर ऊंचरा फोड़ कि अ मेरा इंतजार? मेरा? मैं जानती थी कि तुम्हा जरूर मुंशी जी की यहाँ ओगे अरे छोड़ो मुंशी जी क्या गोना था? पुझो तुम्हारे लिए आया था यही का पता पता है था न वो मंदर के पास? आच्छा पूरा गाउँ जमा है मुंशी जी क्या आच्छा पता है यह वाज है और पतार ही मुझे जस्था वारे अरे शोड़वीद क्वाद पतां जोरा यह क्या पता है क्योंको एक दिन का साथ होड़ी है जनम-जनम का रिष्टा है जनम-जनम का रिष्टा है? जेखु, तुम्हे, मेरे बार बार में क्कुँ गलस आमें तरह नहीं है。 उस दुमें तुम्हें कॉछ ऐसी की थी. मात पर सोनेगाए. माह क्या से पूछा, तुम समझ भी साथ अटाल गए. महीं तो कुछ समझ भी नहीं हा रही है है. देरे देरे सब समझाओगी, आओ, वहाँ बैठे क्या देख रहे हैं, तुम नहीं जानते, मैं इस तरह तुम्हारे साथ बैठने कुझे अब मुझे छोड़कर तो नहीं जाओगे न, कैसी बात करते हैं, इस मासूल चहरे न मुझे इतना बेचे लगा, कि मैं जिन्दगे पर इसे अपने आँखों से होज़े हैं, बाधा बाधा है हुआ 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 है हुआ है झाल